आप देख रहे हैं Navodaya Times Punjab Kesari टीवी। सात साल बाद आखिर निर्भया के दोषियों को फांसी हो चुकी है। हमारे साथ मौजूद हैं बबीता फोगाट जी। मैडम, जिस तरीके से सात साल लग गए, इंसाफ मिलने में काफ़ी देरी लग गई, क्या कहेंगे?
जी जी। मैं देखिए ये कहूँगी कि वो कहते हैं कि देर आए दुरुस्त आए, लेकिन आज फाइनली निर्भया के जो दोषी हैं उनको फांसी हो गई है। तो मैं इतना ही कहना चाहूँगी कि ऐसे जब दरिंदे ऐसी हरकतें करते हैं तो उनको जल्द से जल्द सज़ा मिलनी चाहिए और जो फास्ट ट्रैक है उसके ऊपर ध्यान देने की ज़रूरत है और कानून को थोड़ा और सख्त करने की ज़रूरत है, ताकि ऐसे लोगों को जल्द से जल्द सज़ा मिलेगी तो समाज के अंदर भी एक मैसेज जाएगा कि आप अगर ऐसे अपराध करोगे तो आपको भी यही सज़ा मिलेगी। तो लोगों के अंदर एक कहीं ना कहीं दिमाग में वो चीज़ें रहेंगी और उसका कहीं ना कहीं डर भी रहेगा। तो डर रहेगा तभी वो लोग अपने आप को उन सज़ा मिलने से, क्योंकि उनके अंदर दिमाग में वो, मैं कहूँगी कि फ्लैशबैक रहेगा कि निर्भया के साथ ऐसा किया था तो उनको ये सज़ा मिली थी। तो ये लोगों के दिमाग में रहना चाहिए कि आप अगर कुछ अपराध करते हो तो उसकी सज़ा भी मिलेगी आपको।
मैडम, बात करें कि सात साल लग गए, जो दोषियों के वकील थे उनकी तरफ से बार बार, चाहे वो कोर्ट में जाने की बात हो, बार बार याचिका डालना और इंटरनेशनल कोर्ट तक जाने की बात कही गई है।
देखिए, मैं यही कहूँगी कि आज फाइनली कोर्ट ने आदेश दे दिए हैं, उनको फांसी हो गई है। तो मैं उसके लिए मैं निर्भया के मैं माता जी को और उनके परिवार को मैं बधाई देना चाहती हूँ, शुभकामनाएं देना चाहती हूँ कि आज उनकी बेटी को इंसाफ मिला है और उनके माँ-बाप मुझे लगता है कि बहुत खुश होंगे आज कि उनको फाइनली आज सज़ा हो गई है।
मैडम, बहुत सारी निर्भया और पूरे देश के अंदर हुई है जिनको इंसाफ नहीं मिल पाता है, उनके लिए क्या कहेंगे आप?
देखिए, उनको उनके लिए मैं यही कहूँगी कि हमें जागरूक होने की ज़रूरत है और ऐसे केसेस जो होते हैं उनको दबाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम उन चीज़ों को दबाएंगे तो वो चीज़ें और ज़्यादा उनको बढ़ावा मिलेगा और वो बहुत बड़ी तादाद में, मतलब एक एकदम कहते हैं ना कि धीरे धीरे कोई चीज़ को दबाते जाओ तो एकदम धमाका करता है। तो उन चीज़ों को वहीं स्टॉप करना चाहिए, उन चीज़ों के लिए आवाज़ उठानी चाहिए, हमें कोर्ट में या जाना चाहिए, हमें पुलिस स्टेशन में जाना चाहिए, अपने एफ I R दर्ज करनी। तो हमें समाज के लोग क्या कहेंगे, समाज क्या कहेगा, उस डर से हमें चुपचाप घर नहीं बैठना है। हमें अपने अधिकार के लिए लड़ना है और हमें खुद स्ट्रांग होने की ज़रूरत है। अगर हम स्ट्रांग होंगे तो मैं यही कहूँगी कि सारी चीज़ें हमारे अनुसार होंगी। तो हमें उस आवाज़ उठाने की ज़रूरत है और हमें खुद जागरूक होने की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत से मैं फैमिली में मैं देखती हूँ कि वो चीज़ों को दबा लेते हैं। दबाना नहीं है, उन चीज़ों को आप फेस करो, उन चीज़ों को आप बोलोगे, कुछ अपने अधिकारों के लिए लड़ोगे तभी तो दूसरा कोई समझेगा, नहीं तो किसको क्या पता कि आपके साथ क्या हुआ है।
वही मैडम, अगर समाज की बात करें तो समाज में भी लड़कियों को दूसरी नज़र से देखा जाता है, उसके लिए क्या कहेंगे आप?
देखिए, मैं यही कहूँगी कि हमेशा मतलब लड़कियों को सिखाया जाता है कि बेटी तुम घर का सम्मान हो, तुम घर पे जाने से, जब घर से निकलते हैं तो कि अंधेरा होने से पहले आ जाना। तो मैं यही कहूँगी कि लड़कियों से ज़्यादा लड़कों को समझाने की ज़रूरत है, उनको पढ़ाने की ज़रूरत है, ताकि ये सब चीज़ों को अंजाम देने से रुक जाएं और उन, उनकी सोच जो है वो थोड़ी ब्रॉड हो जाए, थोड़ी मैं कहूँगी कि उनके दिमाग में एक पॉजिटिव विचार आ जाएं। और लड़कों को समझाओ, लड़कों को पढ़ाओ कि किसी दूसरे के घर की इज्जत का सम्मान रखें, उनके साथ खिलवाड़ ना करें।
जो समाज की महिलाएं हैं या लड़कियां हैं, उनकी सेल्फ डिफेंस के लिए क्या कहेंगे आप?
बिल्कुल सेल्फ डिफेंस भी ज़रूरी है। मैं हर महिला को, हर लड़की को कहना चाहती हूँ कि कुछ अपने, मैं कहूँगी कि फिजिकल एक्टिविटी बहुत ज़रूरी है। वो आपके अंदर कॉन्फिडेंस लाता है, वो आपके अंदर स्ट्रोंगपना, एक धाकड़पना लाता है, क्योंकि आप जितने अपने शरीर को आप थोड़े तकलीफ दोगे तो वो तकलीफ तकलीफ नहीं होती, वो तकलीफ आपको स्ट्रोंग बनाती है। क्योंकि मैं अपने जीवन की बात करूँ तो मैं अपने, जब मैं छोटी थी तब के मैं फ्लैशबैक करके देखूँ तो मैं बहुत ही मतलब थोड़ी शर्मीली टाइप में लड़की थी। मैं भी लोगों से मिलने में, बाहर जाने में थोड़ी डरती थी, लेकिन ये कॉन्फिडेंस, ये सब चीज़ें, ये कुछ मेरे पेरेंट्स ने हमें सिखाया और कुछ हमने मतलब बाहर जाके कुछ सब कुछ अपनी आंखों से देखा, सब चीज़ों को समझा। और जब कुश्ती, जब हमने मेहनत की, लेकिन फिजिकल एक्टिविटी करके जो कॉन्फिडेंस और जो सब एक धाकड़पन आया है, वो मैं कहूँगी कि आपका फिजिकल फिट होना बहुत ज़रूरी है।